प्यारे चात्रों बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल साइंस स्किल पे जहां पर हम रेगुलर अभी लाए रहे हैं 12th क्लास की फिजिक्स कमेस्टर मैप की क्लास तो आज हम लोग आए पढ़ते हैं हम लोग फिजिक्स जैसा कि पिछले वीडियो मे पिछले क्लास में हम लोग फार्मूला पढ़ रहे थे परिनालिका के कारण चुम्ब के छेत्र कितना होता है वो हम लोग बेंजक प्राप्त किये थे आज हम लोग उसके आगे पढ़ते हैं टेरोइड के कारण टेरोइड अब क्या होता है जैसे कि परिनालिका के बारे में ह याईसे ही अब आये हम लोग सेखते हैं टेरोइड के द्वारा कितना चुम्ब की अच्छेत्र उत्पन होता है तो टेरोइड द्वारा उत्पन चुम्ब की अच्छेत्र ये टॉपिक लेंगे अब उसके नीचे कुछ फर्स्ट एरो देंगे लिखेंगे ज्यादा हो गया है फर्स्ट एरो देखर लिखेंगे टेरोइड टेरोइड मुल्त टेरोइड मुल्त परिमित लंबाई की परिमित अब बताते हैं सब के बायाने की परिमित क्या है परिमित लंबाई की एक परिमित क्या है जो ब्रीत के आकरिती में जो ब्रीत के आकरिती में मुडा हुआ रहता है मुडा हुआ रहता है शेकेंड आरो देंगे शेकेंड आरो इसमें लिखेंगे इसमें ब्रीताकार खोखले चल्ले पर इनैमल तार के अनेक फेरे पास पास लपेटे जाते हैं तो चल्ये अब हम लोग आगे फिगर के माध्यम से देखते हैं कि टेरोइड क्या है उसको हम लोग चल्ये देखते हैं टेरोइड को तो यह रहा टेरोइड का फिगर अच्छा अब टेरोइड के बारे में हम लोग जो लिखें उसको समझते हैं यह टेरोइड है और टेरोइड को समझने के लिए आपको पहले परिणालिका को समझना पड़ेगा प्यारी चात्रों परिणालिका में हम लोग पढ़े थे कि एक pipe होता है बिलनाकार pipe और इसमें बहुत तरह का एक तार को लेकर हम लोग इस पे लपेटते हैं तो जिस तरह का format बनता है वो परिणालिका कालाता है प्यारी चात्रों लेकिन अब यही pipe को ब्रिताकार form में लेना है यानि कि खोखला गोला एक pipe है जिसको ब्रिताकार रूप में ले लिया गया है अब यही ब्रिताकार रूप में लेकर एक wire को लपेटा गया है देखिए हम लोग एक wire को तार को हम लोग चारो तरफ दोनों मतलब pipe के चारो तरफ लपेट मा शुरूग करती है लपेटते लवेटते यहां तक इंड हो गया है फिर तार को हम आगे निकाल लिया है कुल मिलाकर देखा जाए तो परिणालका और टेरोइड दोनों सीम ही है क्योंकि परिणालका में भी हम लोग यही काम करते थे कि बस वहां पर होता था एक सिधा बेलन जिसपे हम लोग तार को लपेटते थे यहाँ पे लिवाई है यहाँ पे भी बेलन ही है लेकिन सिधा के बजाए एक बृत में है बृताकार रूप में बेलन है पायक का एक बृताकार फॉर्मेट है जिसके हम लोग कर रहे हैं तार को लपेटने का काम कर रहे है तो यहां पर जब तार को लपेटेंगे तो कुछ इस तरीके का फिगर हमें बनेगा प्यार चात्रों वही कहलता है टेरोइड यानि कि कुल्मिला का अगर देखा जाए तो टेरोइड और परिनालका में एक ही अंतर है काम सब कुछ वही किया जा रहे बस अंतर क्या है अंतर ये है कि हम लोग परिनालका को सीधा बनाते हैं लेकिन टेरोइड को एक ब्रिताकार रोप में बेलन को बनाकर और उसके उपर तार लपेटते हैं तो अगर हमें बुलेगा कि टेरोइड क्या है तो हम यहीं बुलेगे कि परिणालिका की जैसी संरचना वाली एक खोखले चले को बिरतकार रूप में मोड़कर उसके उपर से अगर तार लपिटा जाए याध रहे कैसा तार प्यारे शात्रों इनेमल करता है अगर मान लिया कि जाय कोई वायर पर अगर नेमल में अगर लपिटा झाल करता है जिसने को एक खोखल व्याएर में करेंट नहीं जाएगा तो मेरा मतलब ये है कि टेरोइड is same as परिनालिका, परिनालिका के जैसा है, बसरते अंतर आप लोग देख रहे हैं, वहाँ हम लोग सिधे में लपेटते थे, सिधे बेलनाकार में, लेकिन यहाँ पे लपेट रहे हैं, हम लोग कैसे, बृताकार फॉर्म है, तो चलिए हम लोग इ दूसरा फीगर बनाया जाता है, इसको assume करके, इसका cutting करके फीगर बनाते हैं, तब हम लोग प्रूव करते हैं, जैसे कि आप पिछे परिनालिका वाले केस में देखे थे, वैसे आई हम लोग अब टेरोड का बियंजग प्राप्त करने के लिए कुछ अस्पेसल उसके लिए हमको और कुछ डेपली, कुछ नॉलेज चाहिए, कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ जानना पड़ेगा, ये टेरोड ही है, लिकिन ये dot का मतलब प्यारे छात्रों क्या, कि जैसे हम लोग तार को लपेट रहे हैं तो तार को लपेटते समय, ये हमारे तरफ आ रहा है, और जै हम यहां dot किया है, और उसको लपेटेंगे, तो इधर से ले जाएंगे, ये क्या है, अब आपकी इच्छा है, आप इसे dot भी कर सकते हैं, जैसे कि आप ऐसे भी तो लपेट सकते हैं, तो जब ऐसे लपेटेंगे, तो ये मेरे तरफ आएगा, तो यहां dot भी कर सकते हैं, और कि वे उपर की तरफ जैगा जैसे आप लप्टेंगे यहां तो खाले जगा है वह आपको हम यह यह नदर है चाह रहे हैं कि यह डॉज और क्रॉस क्या दिखा रहा है कि पुर्छ सामने से आ रहा है तो जा रहा है तो कॉस्त आप यहां पे अपनी इच्छा से डॉट भी बना सकते हैं, क्रॉस भी बना सकते हैं, कोई अंतर नहीं बढ़ने माला है, अब यह एक टेरोइड है, और इस टेरोइड में एक P बिंदू है, जहां पे हमें B का वेलू निकालना है, जहां पे हमें B का वेलू निकालना है, और याद इस टेरोड में जो तार लपेटा गया है उसमें जो तार का लपेटो की संख्या है या फेरो की संख्या है वो capital N है और इसमें current दिया जा रहा है I current यानि कि इसमें जो तार लपेटा जा रहा है तार में I current दिया जा रहा है विदुधारा I दिया जा रहा है अब जब दार में विदुद्धार आई दिया जा रहा है और लापेटों की संख्या एन है तो कुछ दूरी पर याकि वह दूरी क्या है? आर, याईनि यह अर क्या है? तो वह दूरी है वह ह्त्रिज्य है, जहां पे हमई क्या निकाला और लिया है यहां पे एक अ्पेया नूप हम लोग निकाल सकते हैं, for example, एक या एक बिनोट्स कर लिए, इसको हम लोग बोलेंगे Empyrean Loop, इसको बोलेंगे Empyrean Loop, उसको कहते हैं, जिस दूरी पर, जिस बिंदू पर हमें क्या निकालना होता है, उस बिंदू को लेकर एक सर्कुलर फॉर्म लेकर हैं, वो Empyre Loop का मतलब आपकी जैसी इच्छा, आप आयताकार भी ले सकते हैं, बृताकार भी ले सकते हैं, लूप का मतलब चारो तरफ से बंद होना चाहिए, तो हम पी बिंदू को लेकर एक चारो तरफ इसको घेर दिये, जिसको हम बोलेंगे Empyrean Loop, अब चलिए, हम लोगो क्या-क्या माना हैं और क्या निकालना हैं, ज़रा इसको लिख लेता हैं, तो इसके figure के निचे लिखेंगे, माना की, टेरोड के अंदर, किसी बिंदू P पर, कॉमा, कॉमा, जिसकी केंदर से दूरी, जिसकी केंदर से दूरी, कैपिटल आर है, कैपिटल आर है, उस बिंदू पर हमें, चुम्बकिये छेत्र, बी का मान ग्याद करना है, पुरद्रम, इसके लिए, इसके लिए, हमने, इसके लिए हमने, पी बिंदू से होते हुए, एक एम्पिरियन लूप, एक एम्पिरियन लूप, खिचा, एक एम्पिरियन लूप, खिचा, चलिए है, अब एम्पिरियन लूप, खिचा, और फिर नेक्ट आरो में देंगे, लिखेंगे, यह तो फर्स्ट आरो हो गया न, बताते हैं क्या-क्या मान है, सेकेंड आरो लिखेंगे, माना की टेरोइड में तार के कुल फेरो की संख्या कैपिटल एन है, जिसमें बिधूत धारा आई परवाहित किया जा रहा है, चलिए, चुकि यह वायर हम लोग यहां लपेटे नहीं है, अगर हम लोग लपेटेंगे, इस एक्जामपल ऐसे, तो यहां पर जो तार है, उसमें हम लोग आई करेंट पास कर रहा है, चारो तरफ से, ऐसी हो रहा है, चारो तरफ से आई करेंट पास हो रहा है, तो जिब चारो तरफ से आई करेंट पास हो रहा है, और टूटल याद रखिए टेरोइड में किसी बिंदू पी पर हमें चुम्बकिये छेत्र का वहलों निकालना है जिसका किंद्र से दूरी कितना है अब चरब अगया है क्या बोलता है बिद्रान के परिपिए नियम से परीपर्थिय नियम क्या फार्मुला है क्या क्या प्रिपर्थिय नियम थो इंटिगरेशन दी डอ याद रखे टेरोइड में कुल धारा कितना होगा याद रखे जब हम लोग आई करेंट पास कर रहे हैं तो जितना लपेटे की संख्या होगा उतना आई करेंट की मातरा जादा होगी जैसे माल लिया कि अगर हम दो बार लपेटे हैं तो आई करेंट दे रहे हैं तो जितना फेरो की संख्या रहेगा उतना से मल्टिप्लाई किया जाता है यानि कि टेरोड में आपको याद रखना पड़ेगा कि कुल धारा जो होता है वो फेरो की संख्या जितना रहता है उस पे डिपेंड करता है यानि कि अगर फेरो की संख्या बढ़ेगा मेरा कुल धारा भी बढ़ेगा यानि कि ऐसे मेरा current i दे रहे हैं लेकिन कुल धारा टेरोड में कितना होगा तो जितना फेरो की संख्या होगा उससे multiply करेंगे फेरो की संख्या capital M और धारा i दे रहे हैं तो कुल धारा का मान कितना होगा n into i तो फिर उसके आगे नीचे जगा नहीं था इधर तो अब हम लोग यहां पर लिखेंगे b dl तो b constant है तो बाहर निकालेंगे तो b जब constant है तो बाहर निकल गया अंदर में पची गया dl और mu node इस कुल धारा के जगा पर हम लोग n i लिखेंगे यानि n i का मतलब यह हुआ कि फेरो किसं क्या तो n i अच्छा b is equal into dl का integration प्यारे चात्रों l होता है जैसा कि हम लोग बहुत बार कर चुके हैं तो mu node n i अच्छा bl है तो l का मतलब क्या परिमाब और परिमाब या फिर लंभाई किसका तो देख पा रहांगे एंपेरियर लूप में ये कितना लंभा है थो ब्रीद का परिधि में एक तरह का जो दूरी है और वह एक त्रिज्या का काम करेगा कुकि यहां सियांतक एंपीरियर लूप में कैपिटल और त्रिज्या है इसे लिए लोग l निके जगा पर रखेंगी क्या तू पाई आर परिधी परिद का परिधी होता है तू पाई आर और हम लोग परिधी क्यों कि एक परिमाप है इसके बाद देख पा रहेंगे तो बी का वैलू निकालना है तो इसका फार्मूला क्या बन गया याद रखिएगा ये वो चुम्ब की चेतर का वैलू है जिसमें टेरोइड में केंदर से अगर 5 cm की दूरी बोलेगा यानि कि टेरोइड रहना चाहिए सवाल में टेरोइड बोलना चाहिए यानि कि सवाल में लिखा हुआ रहेगा कि परिणाल का है सीधे धारा वाहितार है तार के भीतर तार के बाहर कुछ भी सवाल रहेगा हमको बस ये केर करना है कि सब के लिए अलग-अलग चुम्ब के चेतर होता है सब के लिए अलग-अलग केस होता है ये टेरोइड के लिए टेरोइड में यह आर क्या बताता है यह आपको याद लगना पड़ेगा कि टेरोइड में यह जो आर है capital R यह टेरोइड का त्रिज्जा नहीं है यह जिस बिंदू पर याद करना है उसका केंदर से दूरी सवाल रहेगा कि किसी टेरोइड में दो एंपियर की धारा परवाहित की जा रही है उसमें तार के लपेटों की संख्या फेरों की संख्या यानि कि आप देखिए आपको दिमाग लगाना होगा अलग अलग situation में अलग अलग चीजे करने पड़ती है कहीं कहीं capital R जो है त्रिजिया हो जा रहा है कहीं capital R दूर हो जा रहा है कहीं कहीं capital तो अपने से मानने पे डिकर्ण करता है प्यार जात्रों अगर आप R के जगए पे T भी मान सकते हैं पी भी मान सकते हैं लेकिन जो book में derive करके जो formula लाता है वो यही है यानि कि R का योज करता है तो इसलिए हम लोग को R का meaning समझना है हर एक situation में R का meaning अलग अलग होती है आप अग्दम रटे नहीं कि R मतलब 3 जिया R मतलब दूरी ही होता है ऐसा नहीं समझना रहा है चलिए अब हम लोग चुकि प्रूफ करने वाला सब काम खतम हो गया है तो आए हम लोग कुछ एक्जामपल पर numerical करते हैं और कुछ numerical हम आपको बनाने के लिए भी देंगे तो यह हम लोग का प्रूफ हो गया तीन केस था एक सिधे धार वाही तार के कारण उसमें हम लोग तीन केस दीखें यह अंदर तार के बाहर और तार के सतर पर किरता होता है चलिए कुछ कोर्शन करते हैं कोर्शन लिख़ें है पहला कोर्शन सिधे धारवाही चालक तार में 0.2 Ampere की बिधुधारा परवाहित की जाती है 0.2 Ampere की बिधुधारा परवाहित की जाती है इससे 20 cm की दूरी पर चुम्बकिये छेत्र का मान ग्याद करें question number second दूसरा question लिखेंगे सब्वे हम hints करेंगे दूसरा question तीन सेंटिमेटर त्रिजिया वाले तार सिधे रूप में रखा हुआ है इसमें दो Ampere की बिधुधारा परवाहित किया जाता है तो इस तार में अच्छ से एक सेंटिमेटर की दूरी पर चुम्बकिये छेत्र का मान ग्याद करें कोश्चन नमर तीन कोश्चन लित्ते चलिए फिर हम सबका hints बताएंगे कैसे समझेंगी क्या करना है अगरा कोश्चन 0.25 मिटर वाले परिणालिका में दस दस मलो 5 एंपियर 10.5 एंपियर बिधू धारा परवाहित की जा रही है यदि इस परिणालिका के उपर बहत्तर तार के लपेटे हो तो इस परिणालिका के कारण चुम्बकिय छेत्र घ्याद करें चुम्बकिय छेत्र घ्याद करें अगला कोश्चन चौथा कोश्चन इसको लास्ट कर देता हैं कि यदि किसी तेरोड में यदि किसी तेरोड में 0.5 एमपियर की विधुधारा 0.5 एमपियर की विधुधारा परवाहित किया जाता है तो तेरोड के केंद्र से पांच सेंटिमेटर की दूरी पर चुम्बकिय छेतर ग्याद करें और ब्रैकेट में लिखेंगे फेरो की संख्या 314 है फेरो की संख्या 314 है चलिए तो हम सब के solution तो करेंगी नहीं हिंट्स के तोर पर फर्स्ट सेकेंड थर्ड और यहां से अनलोग देंगे हिंट्स फोर यानि कि ये आपका स्पेस है सब का मिनिंग सबनेगे चलिए पहला question आप लिखेंगे हैं सिधे धारावाही चालक तार में पहले तो 0.2 एंपियर है तो आप लिखेगा दिया है क्या भई तो आई का मानना हुआ एंपियर विदुधारा का ऐसे मातरक एंपियर है लिख लिया इसमें 20 सेंटीमिटर की दूरी पर चुम्बकिये छेतर व्याद करना है चुम्बकिये छेतर का मतलब B निकालना है अच्छा अब 20 सेंटीमिटर दूरी दिया है ये किस का मानना दिया हुआ ये आप समझे यानि कि सिधे धारावाही तार है सिधे धारवाही तार है अब इस तार से 20 cm की दूरी पर B का मान निकालना है चुमकी छातर का मान निकालना है तो आप बताईए प्यार छातरों कि यह कौन सा केस पर है सिधे धारवाही तार में हम लोग 3 केस किया है तार के बाहर, तार के सता पर, तार के भीतर, तार के अंदर तो हम लोग यहाँ पर कौन सा केस लगाएंगे केस नमबर फस न, क्योंकि बोल रहा है तार से 20 cm की दूरी पर तो फर्मुला याद केजिए कि B निकालना है उसके लिए हम लोग जो दूरी है ना वहाँ पर, जो तार के बाहर वाले केस में यह जो cm में दूरी है, उसको वहाँ R से दिनोट्स करते हैं 20 cm दिया है, तो cm को किस में कर लेंगे? मीटर में, तो मीटर में करने के लिए 100 से दिवाइड करते हैं तब यह हो जाएगा मीटर में, तो I का मान दे दिया, R का मान दे दिया और B का मान निकालना है, तो किस के लिए? तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा, कि जब सीधे धारवाही तार में जब कोई बिंदू बाहर इस्थित हो बाहर इस्थित है, उसके लिए फार्मूला क्या भीका निकालना है? तो याद होना चाहिए, म्यू नोट आई बटा, 2 पाई आर निकालना है, 2 पाई छोटा आर यानि कि कुल मिलाकर अगर आप देखिए, तो आपको सब काम यहाँ पर करना पड़ेगा आई कवरेलू दिया है, बी कवरेलू मान निकालना है, आर कवरेलू दिया है, इसको मिल्टर में कर लेंगे और यहाँ पर सवाल कौन सा यूज करना है, वो आपको देख कर समझना पड़ेगा सीधे धारावाई तार में, जब कोई विंदू बाहर इस्थित है, यह फर्मूला होता है, इस पर तूट कर लेंगे तो अब उमीद है कि इतना हिंट्स करने के बाद आप स्वालोशन कर लेंगे, चलिए दूसरे कोश्चन की तरह बढ़ते तीन सेंटीमेटर तरीजिया वाले तार सिधे रूप में रखा हुआ है, अच्छा, तीन सेंटीमेटर तरीजिया वाले एक तार है तो जैसे माल लिया कि तार है, तार का मतलब एक बेलं के रूप में होता है तार पता है ना और इसका तीन सेंटीमेटर तरीजिया है, तार का तरीजिया तीन सेंटीमेटर है केंद्र से एक सेंटिमेटर के दूरी पर अलेंकि इसमें आई करेट पस्त किया जा रहा है यानी कि इसमें जो करेट है यह आइपस्त किया जा रहा है तो ये कि is पर क्योंन साफ़ बने जा सवाल यह हिंस और थार के भीतर यह अंदर कोई बिंद्व मौझूद रहता है उसके लिए B का यहां फार्मूला यूज होगा मूझू नोट आई आर बटा टू पाई आर स्क्वार राइट तो यह हम लोग फार्मूला यूज करेंगे कब जब तार के भीतर इस्थित होगा कोई बिंदू तो यहां पर वही है क्यों क्यों क्योंकि त्रीजिया तार का कितना है तीन सेंटीमिटर और एक सेंटीमिटर की दूरी पर निकालना है तो एक सेंटीमिटर कहां होगा तार के अंदर ही न क्योंकि त्रीजिया तार का तीन सेंटीमिटर है और हमको केंद्र से एक सेंटीमिटर क के दूरी पर चुम्बकेच के तर निकालना है इसका मतले वह वहा कि तार के अंदर हुआ तो तार के भीतर के लिए लेकिन आप यार रखिए कि इस आर का मेनिंग क्या है तो छोटा आर का जो वैलू हुआ वह जितना दूरी पर निकालना है तो यहां आर हमें एक सेंटीमेटर के पर निकालना है तो एक सेंटीमेटर इसको मिटर में चेंज कर गना है और का वैलू तार का तिरिज्जा होता है तो तार का तिरिज्जा तीन सेंटीमेटर और आई का वैलू दिया है और म्यू नोट का पता ही है कि कॉंस्टेंट होता है 4 by गुने 10 के पावर माइनस साथ और पाई का वेलू 22 बटा साथ भी रख सकते हैं या 3.14 भी रख सकते हैं तो इसके लिए जो फर्मुला होता है वो म्यू नोट आई आर बिल का फर्मुला म्यू नोट आई आर बाई 2 पाई कैपिटल आर स्क पर ये फर्मुला होता है कि όल जबतार के भीतर होगा तो चली अब फिर नहीं कुर्चन है परिनालिका को लेकर तुसरा क्षक्टन परिनालिका वाला सवाल है और cet Southwest question टेरोइड का सवाल है तो परिनालिका वाले question में तो हम लोग देखे ही हैं इसमें लप्रेटो की संख्या दिया है आई का मान दिया है धारा का मान लेकिन परिनालिका का लंबाई दिया है प्यारे छात्रों और फिर परिनालिका वाला जो फर्मुला है उसको यूज कर लेंगे यहां पर टेरोइड वाला यूज कर लेंगे यानि कि टेरोइड का सवाल की नंबर चौंथा है और परिनालिका का नंबर तीसरा है तो इस तरीके से तीसरा वाला सवाल में हम लोग चुम्भकियत शेतर कब में निकालेंगे जब परिनालिका रहेगा और hopeful 4 नम्मिकां में हम लोग लोग को टेरोड का यहम लिए किया है और नाकी hey यह पर Отकी मन्हें किजégह और अगे मरें हम लोगा क्लास में आगे पढ़ेंगे धन्यवाद झाल